Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे docker की और docker को अंडरस्टैंड करेंगे एक बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि वाई docker, ठीक है। तो docker को समझने के लिए पहले समझते हैं कि हमें docker की ज़रूरत क्यों है। तो सपोज हमारे पास दो मशीन है और एक मशीन पर एक प्रोग्रामर काम कर रहा है, दूसरी मशीन पर दूसरा प्रोग्रामर कर, काम कर रहा है और प्रोग्रामर ए ने कुछ कोड लिख के जो उसके पीसी पे चल रहा है प्रोग्रामर बी को ट्रांसफ़र किया, ठीक है। अब प्रोग्रामर बी के पास वो कोड नहीं चलता है, तो अब ये दोनों प्रोग्रामर सोच के परेशान हैं कि मेरे पीसी पर तो चल रहा है और उसके पीसी पर क्यों नहीं चल रहा। ये कोड जो प्रोग्रामर ए के पीसी पर चल रहा था प्रो, प्रोग्रामर बी के पीसी पर नहीं चलने के कई रीज़न हो सकते हैं। कुछ ओएस वर्जन का इशू हो सकता है, ठीक है, और कोई लाइब्रेरीज अगर उसने यूज़ की है प्रोग्राम में, वो लाइब्रेरीज दूसरे सिस्टम पे फिट नहीं बैठती, ये इशू हो सकता है। तो जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है वो यही है कि ये अक्सर कहते हुए सुना होगा आप लोगों ने, it is running on my PC, pardon my writing. तो सबसे ये जो प्रॉब्लम आती है हर कहीं आती है, आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, कोई प्रोग्रामर बोल रहा होता है कि नहीं ये तो मेरे पीसी पर तो चल रहा है, आपके यहाँ क्यों नहीं चल रहा। तो ये वर्जनिंग का और ओएस वर्जनिंग का बहुत सारे इश्यूज होते हैं, तो जानते हैं इन सारे इश्यूज के बारे में। तो ये भी वाई docker के साथ ही आएगा। तो ये मेन थ्री रीजंस है हमारे जो ये प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करेंगे कि नहीं नहीं मेरे सिस्टम पर तो चल रहा है। सबसे पहला है ऑपरेटिंग सिस्टम का कंपैटिबिलिटी। कई बार ऐसा होता है कि आप किसी जो आ, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किसी और वर्जन का है और आपने जो कोड किसी दूसरे पर्सन को दिया था वो किसी और वर्जन का है, तो इस वजह से जो कोड आपकी सिस्टम पर चल रहा है वो दूसरे पर्सन के सिस्टम पर नहीं चलता। दूसरा है problem with heavy tech stack, मतलब कि अगर आपने कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं, ऑब्वियस ही बात है अगर वो प्रोडक्शन का है प्रोग्राम, किसी कंपनी का है, तो उसमें बहुत सारी लाइब्रेरीज या बहुत सारी अलग-अलग programming लैंग्वेजेस का यूज़ हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप जिस programming लैंग्वेज के वर्जन को यूज़ कर रहे हो सामने वाला भी वो कोड को टेस्ट कर रहा है उसी programming लैंग्वेज के वर्जन पे, या फिर लाइब्रेरीज का जो वर्जन है वो प्रॉब्लम कर सकता है, और कई सारी प्रॉब्लम आ जाती हैं जिसको डिबगिंग करने में बहुत प्रॉब्लम होती है।
तो ये एक प्रॉब्लम है। उसके बाद है ओएस अंडरस्टैंडिंग। मान लीजिए कि आपने जो कोड लिखा हुआ है वो लाइनक्स पे लिखा हुआ है और आप सेम कोड को किसी अपने कलीग के पास ट्रांसफ़र करते हैं और वो जो लाइनक्स पे लिखा हुआ कोड है वो आपका कलीग लाइनक्स समझता ही नहीं, उसको आती ही नहीं, तो उस, उसको वो कोड रन करने में बहुत इश्यू आएँगे। तो इस, इस ये जो तीनों प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है docker, वो कैसे देखते हैं। तो अभी आपने समझ, समझ, आ, मतलब आपको लग रहा होगा कि Docker is like a virtual machine. जो वर्चुअल मशीन हम वी एम वेयर का यूज़ करके जो सॉफ्टवेयर आता है उसका यूज़ करके हम आ, रन करते थे और अपने सिस्टम में, जैसे हमारे पास अगर विंडो सिस्टम है तो आप उसमें लाइनक्स यूज़ कर सकते थे एक वीएम बना के, वर्चुअल मशीन बना के। तो आपको लग रहा है कि docker और वर्चुअल मशीन में काफ़ी सिमिलरिटी है, जैसे क्योंकि जैसे कि अगर कोड आपका विंडो पे लिखा हुआ है और आपको अपने सिस्टम में आपके पास लाइनक्स पड़ा हुआ है तो आपको विंडो चाहिए, तो आप as a VM window create करते थे ऑपरेटिंग सिस्टम और उस पर कोड रन करते थे। तो docker और वर्चुअल मशीन में क्या डिफरेंस है वो ये दोनों फिगर की हेल्प से हम समझेंगे। जो वर्चुअल मशीन है, वर्चुअल मशीन में एक हाइपरवाइज़र, ये हाइपरवाइज़र है ना, ये दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हाइपरवाइज़र क्या करता है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। ये बेसिकली क्या करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम को क्रिएट कर देता है। जैसे कि जैसा कि आपने अगर वी एम वेयर का यूज़ करके कोई वर्चुअल मशीन बनाई होगी तो अब वो क्या करता है, जैसे अगर आपके बेस में, सिस्टम के बेस में अगर विंडो पड़ी हुई है तो आप एक लाइनक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं एक वीएम में, वो आपके वीएम में रहता है और आप उस लाइनक्स को यूज़ करके, मतलब कोई भी लाइब्रेरीज या कोई कमांड एलएस है या ठीक है ना, इस तरह की कमांड आप क्लियर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बट docker के केस में ऐसा नहीं है, docker के पास अपना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है। docker जो हमारा बेस मशीन का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है ना, उसी को यूज़ करता है, उसी को शेयर्ड करता है, ठीक है। जो docker का इंजन है वो उसी को शेयर्ड करता है और उसके ऊपर लाइब्रेरी लाइब्रेरीज या ऐप्स को बिल्ड करता है। तो वर्चुअल मशीन और container, जो बेसिकली ये जो पूरा है ये container कहलाया जाएगा, ठीक है। इसमें यही डिफरेंस है, बेसिकली ये docker container है, ठीक है ना।
तो वर्चुअल मशीन और डोकर्स में यही डिफरेंस है कि वर्चुअल मशीन में ये होता है कि वो अपना एक उनका ऑपरेटिंग सिस्टम क्रिएट करती हैं, बट docker में ऐसा नहीं है। docker के पास अपना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, वो शेयर करता है आपके बेस ऑपरेटिंग सिस्टम से, ठीक है। तो अब docker के केस में दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक है इमेज, एक है कंटेनर्स। तो कंटेनर्स अभी हमने देख लिया था कि बेसिकली कंटेनर्स में ये सारी चीज़ें आती हैं, उसमें इंजन आता है, docker इंजन होता है, ठीक है, और उसके ऊपर हम ऐप को बिल्ड करते हैं, ठीक है। इमेजेस क्या है? इमेजेस container के अंदर होती हैं, ठीक है, मतलब कि container and after that images. तो इमेजेस क्या चीज़ है बेसिकली, जैसे कि मान लो आपके पास एक सिस्टम है, आप अपने सिस्टम पे अपाचे रन करते हो, ठीक है, माइस्क्यूएल रन करते हो, ठीक है, तो ये अलग-अलग सर्विस आप अपने सिस्टम पे, ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन करते हो, ठीक है। तो इमेजेस यही काम करती हैं, आप अपने container में डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस बनाते हो, एक आपकी अपाचे की इमेजेस हो जाएगी, ठीक है, और एक आपकी माइस्क्यूएल की इमेजेस हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह आप एक container में कई सारी इमेजेस बना सकते हो, ठीक है। तो ये होती है इमेजेस। docker container हम कैसे बनाते हैं, बिल्ड कैसे करते हैं, इमेजेस कैसे बनाते हैं, ये सारा हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे with the help of command line. और जो प्रॉब्लम मैंने डिस्कस की कि docker क्यों ज़रूरत है, और वो प्रॉब्लम थी हमारी वर्जनिंग इशू को लेकर, वो हम सॉल्व करके देखेंगे नेक्स्ट में। एक रियल, रियल प्रॉब्लम लेंगे जिसमें हम अलग-अलग ओ एस पे अपनी ऐप चलाएंगे और वहाँ पे अगर कोई इशू आती है वर्जनिंग की तो हम उसको docker की हेल्प से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए thank you, thank you very much.